नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dhauladhar updates में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख ही चुके हैं कि 15 मई 2020 की ताज़ा खबर जो है आपके लिए इस वीडियो में जो है लेके आया हूँ। तो हिमाचल प्रदेश में आए सात और नए कोरोना मरीज़। तो दिन प्रतिदिन जो है हिमाचल प्रदेश में भी जो है कोरोना के मरीज़ जो है बढ़ते ही जा रहे हैं। तो अब जो कुल आंकड़ा जो पहुंच गया है वो चौहत्तर जो है आंकड़ा पहुंच गया है। तो ये हिमाचल प्रदेश में कौन सी डिस्ट्रिक्ट में जो है नए कोरोना संक्रमित जो है आए हैं, तो इसके बारे में पूरी जानकारी जो है आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको आगे भी जो है ऐसे ही लेटेस्ट Breaking news की जो है नोटिफिकेशन मिलती रहे। और जिन्होंने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया वीडियो को लाइक भी जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और पूरी इन्फॉर्मेशन जो है आपको बताते हैं। कोरोना वायरस, हिमाचल प्रदेश में सात नए संक्रमित, चौहत्तर पहुंचा आंकड़ा। तो हिमाचल प्रदेश में जो है कोरोना के चार नए मामले, अब तक कुल चौहत्तर कोरोना मामले जो है आए हैं। राज्य में संक्रमित मामलों की जो है संख्या तैंतीस जो है पहुंच गई है। छब्बीस हज़ार चार सौ चौहत्तर मामलों लोगों की जो है निगरानी में रखा गया है। और कांगड़ा, बिलासपुर, हमीरपुर और सिरमौर से आए नए मामले। हिमाचल में बाहरी राज्यों से अपने घर लौटने के बाद जो है कोरोना संक्रमितों की संख्या जो है हर दिन बढ़ती जा रही है। गुरुवार को प्रदेश में कोरोना वायरस के सात और पॉजिटिव मामले सामने आए हैं। इनमें से जो है दिल्ली से चार मई को अपने घर पांवटा साहिब लौटी तीस वर्षीय महिला, उसकी सात वर्षीय बेटी कांगड़ा जिले के घुरकड़ी में मुंबई से नौ मई को लौटी चौबीस वर्षीय महिला और शिला चौक निवासी सतुंजा वर्षीय महिला जो है शामिल है। सिरमौर के पांवटा साहिब में महिला अपने मायके दिल्ली से पति और दो बच्चों के साथ वापस पांवटा साहिब पहुंची थी। परिवार होम क्वारंटीन जो है बच्चों के साथ वापस पांवटा साहिब पहुंची और उसके बाद जो है बारह मई को इनकी रैंडम सैंपलिंग हुई थी। तो हालांकि इनमें कोरोना के लक्षण नहीं हैं। गुरुवार को जो है संक्रमित महिला के पति व बेटे के भी कोरोना टेस्ट लिए गए। पांवटा साहिब नगर जो है परिषद के जो है तारूवाला क्षेत्र को सील कर दिया गया है। उपायुक्त डॉक्टर आर के परथी ने जो है बताया कि संक्रमित जो मां बेटी को सिरमौर के ही सराहा सिविल अस्पताल में बने कोविड नाइन्टीन सेंटर में शिफ्ट किया गया है। तो उधर कांगड़ा के घुरकड़ी में सामने आई कोरोना पॉजिटिव महिला मुंबई में सॉफ्टवेयर कंपनी में काम करती है। महिला मुंबई से जो है टैक्सी में आई और उसके साथ दो और लोग थे, जिनमें एक नदौन का है और टैक्सी उसी दिन जो है वापस चली गई थी। महिला उसी दिन से जो है होम क्वारंटीन थी। बारह मई को महिला के सैंपल लिए गए थे। वहीं शाम को जिले में दो दिन पहले दिल्ली से लौटी शीला चौक निवासी सतुंजा वर्षीय महिला की रिपोर्ट टांडा में जो है पॉजिटिव आई है। महिला तीन अन्य लोगों के साथ दिल्ली से कांगड़ा लौटी थी। तो बिलासपुर में दो नए केस। उधर बिलासपुर जिले में देर रात होम क्वारंटीन पर चल रहे दो व्यक्तियों की रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आई है। इसमें से जो है एक युवक चार दिन पहले करीब दस लोगों के साथ जो है गुजरात के अहमदाबाद से जो है स्वार घाट लौटा है। प्रशासन ने युवक को जो है क्वारंटीन किया था और लेकिन गुरुवार शाम को इसकी रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। प्रशासन संक्रमित को स्वारघाट से शिफ्ट करने की जो है तैयारी में है। वहीं दूसरा दिल्ली से आए संक्रमित चालक के संपर्क में आया तैंतालीस वर्षीय युवक जो है सॉरी व्यक्ति श्री नैना देवी क्वारंटीन सेंटर रखा गया है। इसकी रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है। तो आगे हमीरपुर में भी एक संक्रमित जो है आया है। इसी तरह हमीरपुर में ग्राम पंचायत कक्कड़ के सीरी गांव के में जो है एक 50 वर्षीय व्यक्ति भी कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। उपायुक्त हरिकेश मीणा ने बताया कि इसकी पुष्टि करते हुए कहा कि यह व्यक्ति जो है 12 मई 2020 को सामने आए सुजानपुर उपमंडल के बजरोल गांव के 50 वर्षीय संक्रमित व्यक्ति का नज़दीकी रिश्तेदार है। इसके प्राथमिक संपर्क में तौर पर जो है इसके नमूने भी जांच के लिए भेजे गए हैं। गुरुवार शाम व्यक्ति की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। संक्रमित व्यक्ति को आरसीएच भोटा भेजा जा, जा है। और सक्रिय मामलों की संख्या जो है तैंतीस पहुंच गई है। हिमाचल प्रदेश में जो है दिन प्रतिदिन जो है स्थिति जो है बढ़ती जा रही है। तो प्रदेश में जो है अब कोरोना वायरस के संक्रमित मामलों की जो है संख्या तैंतीस पहुंच गई है। राज्य में अब तक जो है चौहत्तर कोरोना पॉजिटिव मामले आ चुके हैं। कोरोना से दो की मृत्यु हुई है। पैंतीस लोग जो स्वस्थ होकर घर चले गए हैं। चार लोग हिमाचल से बाहर चले गए हैं। राज्य में अब तक जो है छब्बीस हज़ार चार सौ चौहत्तर लोगों को निगरानी में रखा गया। इनमें से जो है सात हज़ार से अधिक लोग जो हैं वो अट्ठाईस दिन की जरूरी निगरानी को जो है पूरा कर चुके हैं और सभी स्वस्थ हैं। राज्य में अब तक जो है चौदह हज़ार दो सौ छप्पन लोगों की कोरोना को लेकर जांच की गई है। तो ये थी आज की अभी की ताज़ा खबर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें और साथ में चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें ताकि आपको आगे भी जो है ऐसे ही लेटेस्ट Breaking news की जो है नोटिफिकेशन मिलती रहे, क्योंकि हम जो है डेली की डेली जो है नोटिफिकेशन जो है डालते रहते हैं और न्यूज़ भी जो है डेली की डेली अपने चैनल पर डालते रहते हैं, तो आप जो है मिस ना कर पाएँ। तो वीडियो को जैसे अपने दोस्तों के शेयर करें। जय हिंद, जय हिमाचल।